नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
पलामू में शांति बहाली के लिए जिला प्रशासन ने दोनों समुदायों के साथ की बैठक। पलामू जिले के पांकी थाना क्षेत्र में महाशिवरात्रि पर तोरण द्वार बनाने को लेकर हुए विवाद के बाद शुक्रवार को शांति बहाली के लिए दोनों समुदायों के लोगों के साथ जिला प्रशासन के अधिकारियों की बैठक हुई। बैठक में निर्णय लिया गया कि मस्जिद में सिर्फ चार लोग ही जुमे का नमाज अदा करेंगे, जबकि महाशिवरात्रि के दिन सिर्फ पाँच लोग ही मंदिर में पूजा करेंगे। जिला प्रशासन शहर का माहौल सुधारने के लिए लगातार कवायद कर रहा है। इसी क्रम में Palamu zonal IG Rajkumar Lakra, DC A Dodde, SP Chandan Sinha ने दोनों समुदायों के लोगों के साथ बैठक की। इसमें दोनों समुदायों के पाँच पाँच लोग शामिल हुए। उल्लेखनीय है कि पलामू जिले के पांकी थाना क्षेत्र में महाशिवरात्रि पर तोरण द्वार बनाने को लेकर बुधवार को दो समुदायों में विवाद हो गया। इसमें कई पुलिसकर्मी और आम लोग घायल हो गए। पूरा इलाका पुलिस छावनी में तब्दील है। बता दें, पुलिस ने सौ नामजद समेत एक हज़ार से अधिक अज्ञात लोगों पर मामला दर्ज किया है। साथ ही मुखिया पति समेत तेरह लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। वहीं अन्य उपद्रवियों की धरपकड़ के लिए छापेमारी की जा रही है। पुलिस बलों ने गुरुवार को फ्लैग मार्च निकाला था। वहीं पलामू में इंटरनेट सेवा को उन्नीस फरवरी सुबह दस बजे तक के लिए बंद कर दिया गया है। मौसम विभाग के अनुसार Jharkhand का अधिकतम तापमान 30 डिग्री के पार हो गया है। न्यूनतम तापमान भी 15 डिग्री से अधिक हो चुका है। धीरे धीरे अधिकतम और न्यूनतम तापमान में वृद्धि हो रही है। हालाँकि अभी भी कई जिलों का न्यूनतम और अधिकतम तापमान सामान्य से नीचे बना हुआ है। बता दें, Jharkhand के पड़ोसी राज्य उड़ीसा में एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन बना है। इसके असर से मौसम में बदलाव की उम्मीद है। मौसम केंद्र Ranchi की ओर से शुक्रवार को जारी बुलेटिन के मुताबिक अगले तीन दिनों के दौरान न्यूनतम तापमान दो से तीन डिग्री बढ़ जाएगा। इसके बाद दो दिन तक तापमान में किसी बड़े बदलाव की उम्मीद नहीं है, लेकिन 18 फरवरी से दक्षिणी पूर्वी हिस्से में आंशिक बादल छाए रहेंगे। वहीं 20 और 21 फरवरी को सुबह में कोहरा या धुंध छाए रहने का पूर्वानुमान मौसम केंद्र ने जारी किया है। देवघर में प्रशासन के तय रूट से निकलेगी शिव बारात। Jharkhand हाई कोर्ट ने शनिवार को शिवरात्रि पर्व को लेकर देवघर प्रशासन द्वारा जारी निषेधाज्ञा पर रोक लगाने से शुक्रवार को इनकार कर दिया। बता दें, भाजपा सांसद निशिकांत दुबे द्वारा दायर याचिका का निस्तारण करते हुए कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश अपरेश कुमार सिन्हा ने पीठ ने कहा, जिला प्रशासन को किसी भी भ्रम से बचाने के लिए इच्छित प्रतिबंधियों के बारे में सार्वजनिक घोषणा करने का निर्देश दिया। अदालत ने कहा है कि शिव बारात देवघर जिला प्रशासन द्वारा निर्दिष्ट मार्ग का पालन करेगी। उन्नीस सौ तिरानवे से चौरानवे के बाद से मार्ग का पालन किया जा रहा है। अदालत ने देवघर डीसी से बात की और धारा 144 लगाने पर स्पष्टता मांगी। यह स्पष्ट किया गया कि प्रतिबंध हटा दिया गया है, केवल यह सुनिश्चित करने के लिए रखा गया है कि शिव बारात के लिए कोई अन्य मार्ग न लिया जाए।
पलामू पांकी सांप्रदायिक हिंसा में तेरह गिरफ्तार, खंगाले जा रहे वीडियो फुटेज। महाशिवरात्रि का तोरण द्वार बनाने को लेकर पांकी में हुए सांप्रदायिक हिंसा के मामले में पलामू पुलिस ने कार्रवाई की है। पांकी पश्चिमी की मुखिया सहानी अंसारी के पति नेहाल अंसारी समेत तेरह लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। मामले में दोनों पक्षों की ओर से पांकी थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई गई। एक पक्ष ने सौ नामजद एवं पाँच सौ अज्ञात, जबकि दूसरा पक्ष ने सैंतालीस नामजद और एक हजार अज्ञात के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज कराई है। बता दें, दोनों पक्षों के लोगों को पकड़ने के लिए पुलिस अभियान चला रही है। महाशिवरात्रि पर बाबा बैद्यनाथ मंदिर में सुरक्षा के लिए 2200 पुलिसकर्मी रहेंगे तैनात। महाशिवरात्रि 2023 के अवसर पर बाबा बैद्यनाथ मंदिर में दर्शन व पूजा अर्चना के लिए भक्तों की संभावित भीड़ के मद्देनजर बाबा मंदिर तथा मंदिर से सटे आसपास के इलाकों से लेकर बीएड कॉलेज, तिवारी चौक पर जिला प्रशासन की ओर से पुख्ता सुरक्षा व्यवस्था की गई। भीड़ को नियंत्रित करने व सुलभ जलार्पण के लिए 17 फरवरी को रात्रि बारह बजकर तीस मिनट के बाद से अठारह की रात व उन्नीस फरवरी के सुबह समुचित व्यवस्था के लिए लगभग बाईस सौ से ज़्यादा पुलिसकर्मी की प्रतिनियुक्ति की गई। इनमें से 250 से अधिक पुलिस पदाधिकारी के अलावा 1600 पुरुष लाठी बल व लगभग 200 महिला लाठी बल तैनात रहेंगे। सभी की बाबा मंदिर सहित रूट लाइन में दंडाधिकारियों के साथ प्रतिनियुक्ति की गई है। Jharkhand हाई कोर्ट के नए chief justice Sanjay Kumar Mishra. Uttarakhand high court के सीनियर जस्टिस संजय कुमार मिश्र को Jharkhand हाई कोर्ट का नया चीफ जस्टिस बनाया गया है। इस संबंध में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के हस्ताक्षर से नियुक्ति वारंट जारी हो गया है। इसके साथ ही भारत सरकार के विधि व न्याय मंत्रालय के एडिशनल सेक्रेटरी राजिंदर कश्यप के हस्ताक्षर से अधिसूचना जारी कर दी गई। बता दें, तेरह दिसंबर 2022 को सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम द्वारा जस्टिस मिश्र को Jharkhand हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस बनाने की अनुशंसा की गई थी। उल्लेखनीय है कि Jharkhand हाई कोर्ट में वर्तमान में acting chief justice Aparesh Kumar हैं। शराब की बोतलों पर होलोग्राम छापने का काम होगा ब्लैकलिस्ट। Jharkhand सरकार ने शराब की बोतलों पर लगने वाले होलोग्राम की छपाई का काम छह साल बाद नासिक स्थित सरकारी प्रेस के बजाय दिल्ली की निजी कंपनी प्रिज्म होलोग्राम को दे दिया है। कंपनी से पाँच साल का करार किया गया था। अब विभागीय मंत्री कंपनी के काम से संतुष्ट नहीं है, इसलिए उन्होंने कंपनी को ब्लैक लिस्ट करने का निर्देश दिया। बता दें, राज्य सरकार ने शराब के व्यापार में राजस्व की चोरी रोकने के उद्देश्य से शराब की बोतलों पर होलोग्राम लगाने की योजना वर्ष 2013-14 में बनाई थी। विभाग ने निजी कंपनी से होलोग्राम छपाई का प्रस्ताव तैयार किया। वित्त विभाग के तत्कालीन सचिव एपी सिंह ने इस पर आपत्ति की। चूँकि होलोग्राम सरकार को राजस्व में मिलने वाले रुपए का दूसरा स्वरूप है, इसलिए वे इसे निजी हाथों में देने के लिए सहमत नहीं थे।
विधायक सरजू राय ने स्वास्थ्य मंत्री पर लगाई 200 करोड़ रुपए घोटाला का आरोप। विधायक सरजू राय ने राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता पर गंभीर आरोप लगाए हैं। राय ने गुरुवार को Ranchi में सीबीआई के आईजी से मिलकर जेनेरिक दवाओं की खरीद में राज्य में 150 से 200 करोड़ रुपए का घोटाला होने की शिकायत की है। आईजी के माध्यम से सीबीआई के निदेशक के नाम भी पत्र भेजा है। विधायक सरजू राय ने कहा है कि सब कुछ स्वास्थ्य मंत्री के इशारे पर हुआ। कम कीमत में जिस दवा की खरीद हो सकती थी उसे विभाग ने ऊंची कीमत पर खरीदा। नियम को ताक पर रखकर घोटाले किए गए हैं। जी ट्वेंटी समिट के डेलीगेट्स को लेकर तैयारी। Jharkhand में प्रस्तावित जी ट्वेंटी समिट के दौरान विभिन्न देशों के डेलीगेट्स Jharkhand भ्रमण पर रहेंगे। डेलीगेट्स को आवश्यक सहयोग प्रदान करने के लिए ऑफिसर्स इनके साथ रहेंगे। शुक्रवार को डेलीगेट्स के साथ ऑफिसर्स के रूप में प्रतिनियुक्ति के लिए चयनित पदाधिकारियों की ब्रीफिंग की गई। बता दें, समाहरणालय ब्लॉक ए स्थित उपायुक्त सभागार में पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के सचिव डॉक्टर मनीष रंजन, Ranchi के डीसी राहुल कुमार सिन्हा, कला संस्कृति खेलकूद और युवा कार्य विभाग के निदेशक अंजलि यादव एवं जैप आईटी के निदेशक विशाल सागर ने ऑफिसर्स की प्रतिनियुक्ति के लिए चिन्हित पदाधिकारियों की ब्रीफिंग की। महाशिवरात्रि को लेकर Ranchi में सुरक्षा के रहेंगे कड़े इंतजाम। महाशिवरात्रि पर विधि व्यवस्था को लेकर Ranchi के उपायुक्त सह जिला दंडाधिकारी एवं वरीय पुलिस अधीक्षक का संयुक्त आदेश जारी किया गया। महाशिवरात्रि पर विधि व्यवस्था एवं राज्य कार्यकारिणी समिति के आदेशों का पालन कराने को लेकर दंडाधिकारियों और पुलिस पदाधिकारियों की प्रतिनियुक्ति की गई। सभी प्रतिनियुक्तियां 17 फरवरी 2023 की सुबह चार बजे से पूजा समारोह की समाप्ति तक प्रभावी रहेगी। प्रतिनियुक्ति दंडाधिकारी एवं पुलिस पदाधिकारियों को लगातार भ्रमणशील रहकर किसी भी प्रकार के जुलूस पर नजर रखने और विधि व्यवस्था संधारण का आदेश दिया गया है। सालखन मुर्मू के बयान पर जैन समाज और आदिवासी सेंगेल आमने सामने। पूर्व सांसद सालखन मुर्मू के बयान पर जैनियों का आक्रोश उग्र होता जा रहा है। विश्व जैन संगठन के अध्यक्ष संजय जैन ने पूर्व सांसद पर अविलंब एफआईआर दर्ज कर गिरफ्तार करने की मांग की है। इसके विरोध में जैन समाज पाँच प्रदेशों में सालखन मुर्मू के खिलाफ पुतला दहन के साथ सभी जगहों पर प्राथमिकी भी दर्ज कराएगा। ये फैसला जैन समुदाय के लोगों ने जूम मीटिंग पर किया है। इसमें 242 सदस्य शामिल थे। बता दें, मरांग बुरु विवाद मामले में 9 फरवरी को सालखन मुर्मू ने एक सभा को संबोधित करते हुए कहा था कि पारसनाथ आदिवासियों का मरांग बुरु है, या उन्हें नहीं सौंपा गया तो वे जैन मंदिर को ध्वस्त कर देंगे। इस बयान के बाद से जैन समाज के लोगों में उबाल है।
Jharkhand की बयालीस हजार सहिया काम पर लौटी। Jharkhand की बयालीस हजार सहियाओं की 25 दिनों से चल रही हड़ताल स्वास्थ्य विभाग के आश्वासन के बाद गुरुवार को टूट गई। स्वास्थ्य विभाग के सचिव आलोक त्रिवेदी से संघ का प्रतिनिधिमंडल गुरुवार को मिला। विभाग की ओर से बताया गया कि संघ की मांगों पर विभाग सहानुभूतिपूर्वक विचार करेगा। वहीं प्रोत्साहन राशि बढ़ाए जाने के लिए मंत्री द्वारा केंद्र सरकार से अनुरोध किया गया है। साथ ही कोविड प्रोत्साहन राशि अविलंब देने के लिए सभी जिला को निर्देश दिया जाएगा। Jharkhand के 33 प्रमुख नक्सली पुलिस की रडार पर। Jharkhand के टॉप 33 नक्सली फिलहाल Jharkhand पुलिस के रडार पर हैं। इन सभी पर Jharkhand पुलिस और केंद्रीय बल की संयुक्त टीम पैनी नजर रखे हुए हैं। इस संबंध में पुलिस मुख्यालय ने राज्य सरकार को रिपोर्ट भेजी है, जिस पर उच्च स्तरीय समीक्षा भी की गई। बता दें, रिपोर्ट में बताया गया है कि मौजूदा समय में चाईबासा के रजम बुरू और लोयाबेड़ा में करीब 150 नक्सली मौजूद हैं। इनमें माओवादी केंद्रीय कमेटी मेंबर और एक करोड़ का इनामी अनल दा, पच्चीस पच्चीस लाख के इनामी सैक सदस्य अनमोल, अजय महतो व चमन उर्फ लंबू, वहीं पंद्रह लाख का इनामी रीजनल मेंबर अमित मुंडा सहित कई शामिल हैं। Jharkhand भाजपा धनबाद में बिहार दिवस। Jharkhand में भारतीय जनता पार्टी की ओर से बिहार, राजस्थान एवं उत्कल दिवस मनाया जाएगा। प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने यह बात कही है। उन्होंने कहा है कि आने वाले दिनों में Jharkhand के अलग अलग जिलों में बिहार दिवस, राजस्थान दिवस और उत्कल दिवस मनाया जाएगा। इन कार्यक्रमों के आयोजन का उद्देश्य सामाजिक समरसता बढ़ाना है। दीपक प्रकाश ने एक भारत श्रेष्ठ भारत की प्रांतीय टोली की बैठक में कहा है कि अनेकता में एकता ही भारत की विशेषता है। उन्होंने कहा कि भारत में संस्कृति विविधता लिए हुए अनेक भाषा बोलने वाले लोग रहते हैं, फिर भी सभी की संस्कृति एक है, वह है भारतीय संस्कृति। पलामू पांकी में नहीं निकलेगी शिव बारात। पलामू के पांकी में बुधवार को हुए हिंसा के बाद शुक्रवार को लगातार तीसरे दिन भी धारा 144 सख्ती से लागू रहा। इस बीच अधिकारियों ने शिव बारात नहीं निकालने का निर्णय लिया है। ड्रोन से नजर रखी जा रही है। पलामू जिले के तमाम वरीय अधिकारी पांकी में कैंप कर रहे हैं। कई दफा बैठक कर ड्यूटी में तैनात अन्य अधिकारी व जवानों को दिशा निर्देश भी दिया गया। बता दें, पांकी थाना में दोनों समुदाय के प्रबुद्ध जनों से बैठक की गई। दोनों ओर से शांति बनाए रखने के लिए प्रतिबद्धता दोहराई गई। आपको बता दें कि 19 फरवरी तक इंटरनेट सेवा भी बंद कर दिया गया है।
Jharkhand के उन्नीस जंगली हाथी बीरभूम में घुसे। Jharkhand के जंगलों से उन्नीस जंगली हाथियों का झुंड पश्चिम बंगाल के बीरभूम जिले के राजनगर स्थित कुड़ुल माटिया ग्राम के जंगल में प्रवेश कर गया है। इस जंगली हाथियों के बीरभूम में प्रवेश करने के कारण उक्त जंगल के आसपास रहने वाले ग्रामीणों में दहशत है। घटना की सूचना मिलने के बाद मौके पर वन विभाग के अधिकारी, कर्मी तथा हल्ला पार्टी पहुँची। हाथियों को खदेड़ने की कोशिश में जुट गई है। हालाँकि हाथियों के झुंड ने राजनगर के कुटुल माटिया जंगल में ही डेरा डाल रखा था। हाथियों के झुंड में कई छोटे शावक हाथी भी हैं। वन विभाग सूत्रों के अनुसार डेढ़ दर्जन से अधिक हाथियों के झुंड ने यहां डेरा डाल दिया है। महाशिवरात्रि के दिन बाबा भोलेनाथ की होगी चार पहर पूजा। महाशिवरात्रि शनिवार 18 फरवरी 2023 को है। इस दिन बाबा मंदिर में परंपरा के अनुसार बाबा भोलेनाथ की श्रृंगार पूजा नहीं की जाएगी। बाबा मंदिर में रात नौ बजे तक जलार्पण होने के बाद मंदिर का पट बंद कर दिया जाएगा तथा साढ़े नौ बजे से बाबा भोलेनाथ की चार पहर की विशेष पूजा शुरू होगी। वहीं हर दिन की तरह सेंट्रल जेल से कैदियों द्वारा बनाए गए मोर मुकुट को बाबा मंदिर नहीं भेजा जाएगा। महाशिवरात्रि के दिन इस मोर मुकुट को बासुकीनाथ भेजा जाएगा। वहीं दूसरी ओर रोहिणी में बने मोर को बाबा पर अर्पित किया जाएगा। परंपरा के अनुसार महाशिवरात्रि के अवसर बाबा मंदिर प्रशासनिक भवन से पारंपरिक बारात निकाली जाएगी। Jharkhand में नए कृषि विधेयक का विरोध। Jharkhand में व्यापारियों ने राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक के विरोध में लोहरदगा के व्यापारियों ने एक प्रतिनिधिमंडल ने कृषि मंत्री बादल पत्रलेख से मुलाकात की। मंत्री लोहरदगा में उर्स के अवसर पर आए थे। व्यापारियों ने मंत्री से कहा है कि राज्य कृषि उपज और पशुधन विपणन विधेयक 2022 को Jharkhand में लागू होने से पूरा खाद्यान्न व्यापारियों में अतिरिक्त कर का बोझ बढ़ जाएगा एवं विभिन्न तरह के प्रपत्रों का रख रखाव का बोझ पड़ेगा। इससे इंस्पेक्टर राज, अफसरशाही एवं भ्रष्टाचार को बढ़ावा मिलेगा। मंत्री बादल पत्रलेख ने भी व्यापारियों की बातों को ध्यान से सुना और कहा कि इस मामले में वे गंभीरतापूर्वक विचार कर रहे हैं। पलामू में अभी नहीं बहाल होगी इंटरनेट सेवा। पलामू के पांकी में बुधवार को हुए हिंसा की घटना को लेकर सावधानी बरतते हुए जिले में आगामी दो दिनों तक इंटरनेट सेवा बाधित रहेगा। इधर प्रशासन ने फिर से एहतियातन पांकी में रैपिड एक्शन फोर्स तैनात कर दिया है। साथ ही साथ पुलिस मुख्यालय ने दो सीनियर आईपीएस अधिकारी इंद्रजीत महता और प्रियदर्शनी आलोक पांकी भेज दिए हैं। दोनों अधिकारी पांकी में ही कैंप कर रहे हैं। सुबह आईजी राज कुमार लकड़ा के नेतृत्व में फ्लैग मार्च भी निकाला गया, जिसमें डीसी ए दोड्डे, एसपी चंदन सिन्हा समेत सभी अधिकारी मौजूद थे। इसमें 500 से अधिक जवान शामिल हुए थे।
फौजदारी नाथ का पंचशूल उतरा। महाशिवरात्रि के पावन अवसर पर बाबा फौजदारी नाथ के शादी की तैयारी जोरों शोरों से चल रही है। गुरुवार को मंदिर के गुंबज पर से पंचशूल, चांदी का झंडा, त्रिशूल, कलश आदि को उतारा गया। जैसे ही पंचशूल उतारे गए, उसे छूने के लिए लोगों की भीड़ लग गई। शनिवार को भोलेनाथ दूल्हा बनेंगे। मंदिर में पंचशूल का विशेष महत्व है। पंचशूल को स्पर्श करने के लिए भक्तों का हुजूम उमड़ पड़ा। बता दें, पंचशूल के नीचे उतरते ही जय शिव हर हर महादेव के जयकारे लगने लगे। भोलेनाथ का विवाह को लेकर पूरे इलाके में हर्ष व उल्लास का माहौल व्याप्त है। भोलेनाथ की नगरी सज धज कर तैयार हो रही है। चाईबासा में नक्सलियों ने पंचायत भवन को उड़ाया। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले के चाईबासा के नक्सल प्रभावित गोइलकेरा थाना क्षेत्र स्थित कदमडीहा पंचायत को नक्सलियों ने उड़ा दिया है। गोइलकेरा प्रखंड के कदमडीहा पंचायत के गीतिलपी गांव स्थित पंचायत भवन को उड़ाने की घटना को नक्सलियों ने गुरुवार देर रात का करीब एक बजे अंजाम दिया। गौरतलब है कि प्रखंड मुख्यालय से कदमडीहा पंचायत भवन की दूरी लगभग 25 किलोमीटर है। कांग्रेस ने शुरू किया पोल खोल अभियान। Jharkhand कांग्रेस ने केंद्र सरकार के खिलाफ पोल खोल अभियान शुरू किया है। कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता अतुल और प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि केंद्र सरकार अपने पूंजीपति मित्र को लाभ पहुँचा रहा है। कांग्रेस ने अडानी प्रकरण पर केंद्र सरकार की चौतरफा घेराबंदी शुरू कर दी है। Ranchi में शुक्रवार को संवाददाता सम्मेलन करते हुए कांग्रेस के राष्ट्रीय प्रवक्ता अतुल और प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने कहा है कि केंद्र की बीजेपी सरकार अपने पूंजीपति मित्र को सरकारी खजानों की लूट की छूट दे दी है। उन्होंने कहा है कि अडानी के हैं कौन के नाम से पोल खोल अभियान राष्ट्रीय स्तर पर शुरू किया गया है। निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण का मामला। निजी क्षेत्र की कंपनियों में अब तक स्थानीय लोगों को पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण का लाभ नहीं मिल रहा है। सरकार ने यह अधिनियम 2022 में लागू किया था, लेकिन अब तक इससे अमली जामा नहीं पहनाया गया। श्रम विभाग इस नियम को अब तक लागू नहीं कर सका है। वहीं निजी कंपनियों भी नियम को लेकर गंभीर नहीं दिख रही है। बता दें, स्थानीय लोगों के लिए निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण राज्य सरकार के लिए गले की हड्डी बन गई है। 12 सितंबर 2022 से राज्य के निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम 2021 और नियमावली 2022 लागू किया गया है। इस अधिनियम के तहत प्रत्येक नियोक्ता जिसमें 10 या 10 से अधिक व्यक्ति कार्यरत हैं और चालीस हज़ार से कम वेतन प्राप्त करते हों, वैसे ही संस्थानों में यह अधिनियम लागू होगा। टीपीसी का फरमान, लेवी नहीं देने पर व्यवसायी का जला दे वाहन। राजा साहेब हत्याकांड में गिरफ्तार टीपीसी एरिया कमांडर सुकेश ने पुलिस की पूछताछ में कई चौंकाने वाले खुलासे किए हैं। सुकेश ने बताया कि संगठन के शीर्ष नेता लेवी वसूलने और कारोबारियों में दहशत फैलाने के लिए कई तरह के हथकंडे अपना रहे हैं।
इसके जरिए टीपीसी अपने अर्थतंत्र को मजबूत करने में जुटा हुआ है। बता दें, Jharkhand पुलिस लगातार अभियान चलाकर राज्य के सबसे बड़े नक्सली संगठन भाकपा माओवादी को खत्म करने के कगार पर पहुंच चुकी है। लेकिन दूसरी तरफ टीपीसी, पीएलएफआई और जेजेएमपी जैसे छोटे उग्रवादी संगठनों की गतिविधियां बढ़ी है। ग्रामीण इलाकों में चल रहे कंस्ट्रक्शन वर्क, स्टोन माइंस, ईट भट्ठों में आगजनी और हमले कर उग्रवादी संगठन अपने अर्थतंत्र को मजबूत करने में लगे हुए हैं। नियोजन नीति बनाने में जुटी है सरकार। Jharkhand में Hemant सरकार नियोजन नीति को नए सिरे से बनाने में जुट गई है। इसको लेकर राज्य के बुद्धिजीवियों के साथ साथ छात्र छात्राओं से सुझाव लिए जा रहे हैं। अब तक 9000 सुझाव आ चुके हैं। बता दें, राज्य में नियोजन नीति को लेकर एक बार फिर कवायद शुरू हो गई है। Jharkhand हाई कोर्ट ने साल 2021 में बनी नियोजन नीति को असंवैधानिक बताया था। इसके बाद Hemant सरकार नए सिरे से नियोजन नीति बनाने की तैयारी कर रही है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.